केंद्रे महिला इवंबाल विकास मंत्री स्मृती इरानी आजवार अनसी में आउजित जोनल बैठक में शामिल हुई उन्होंने बैठक में अपने मंत्राले की आठ साल की उपलब्धियों की समीख्षा की आयोजन की दोरान पे बेन योजनाओ के लाभार्तियों के साथ समबाद भी किया इसमृती इरानी ने अपने संबोधन में कहा कि प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा है लेकिन बेबाग है क्योंकि जानते हैं देश के प्रधान मत्री नरेंद्र दामोदादास मुठीर जिरों ने कहा कि महिला राष्ट्र के उत्थान में मुगदर्शक बनकर नहीं रहेगे बल्कि इस राष्ट्र की प्रगती में पुर्शों के साथ बराबर की हिस्सेदार रहेगे कैसे इस शासन इस प्रशासन में महिला उत्थान से लिकर महिला द्वारा राष्ट्र के उत्थान की गाथा को आप सब के संभुख प्रस्तुत किया वो गाथा वो यात्रा कैसे स्रिजित हुई इसका वर्णन आज भिन भिन प्रेजेंटेशन में आपको मिला लेकिन कुछ बातों की और आपका विशिष्ट में ध्यान आकरिष्ट करना चाहते हो मैंने का जी आज हरिद्वार से बनारस आएं पच्चे को संग लाएं हमारी एक प्रेस्टिक करन में हमने दिखाया और साक्षा देखा की कैसे एक यात्रा में एक बच्ची अपने परिवार से बिछड़ गई बच्चों के लिए विशेश 1098 की व्यवस्था भारत सरकार द्वारा एक स्कीम के अंतरगत चलाई जाती है और आज इस बात का थोड़ा बहुत संदोश कर सकते हैं कि साल 2014 से लेकर साल 2021 तक उस एक बच्चों की हेल्प लाइन के मात्यम से देश में 18 लाख बच्चों का संड्रक्षन सरकार प्रदेश की सरकारों के मात्यम से कर पाए